रिश्ता एक पंछी के तरह है, अगर उसे बंद करके रखोगे तो वो मर जाएगा और अगर उसे छोड़ दो, ढीला करो तो वो उड़ जाएगा और अगर प्यार दिखाओ तो वो साथ रहेगा। ज़िंदगी एक पानी के तरह है, उसमें गंदगी मिलाओगे तो वो नाला बन जाएगा और उसमें महक मिला दो तो गंगा जल बन जाएगा। ज़िंदगी कोई भी चीज़ मुफ़्त में नहीं सिखाती है, जब भी सिखाती है तो बहुत बड़ी कीमती चीज़ लेने के बाद सिखाती है। ज़िंदगी एक पानी के तरह है, उसमें गंदगी मिलाओगे तो वो नाला बन जाएगा और उसमें महक मिला दो तो गंगा जल बन जाएगा। ज़िंदगी कोई भी चीज़ मुफ़्त में नहीं सिखाती है, जब भी सिखाती है तो बहुत बड़ी कीमती चीज़ लेने के बाद सिखाती है। रिश्ता एक पंछी के तरह है, अगर उसे बंद करके रखोगे तो वो मर जाएगा और अगर उसे छोड़ दो, ढीला करो तो वो उड़ जाएगा और अगर प्यार दिखाओ तो वो साथ रहेगा। हारने में तब मज़ा आता है जब लोग हारने का इंतज़ार करें। माटी का दिया पूरी रात लड़ता है, दुख तो भगवान का दिया है, फिर तू किस बात से डरता है। लोग चुराने लगे हैं मेरी शायरियाँ, कभी मेरा दर्द चुरा कर तो देखें। मेरी माँ ने मुझे एक बात सिखाई है, हारना नहीं, हारने वाले को हराना। मत खोलो मेरी ज़िंदगी की किताबें, अब मैं वो नहीं रह गई, अब मैं बदल चुकी हूँ। उसने कहा, तुम्हारी आँखें बहुत प्यारी लगती हैं। मैंने मुस्कुरा कर कहा, बारिश जब तेज़ होती है तो मौसम भी प्यारा लगने लगता है। माँ और सास में क्या अंतर है? माँ जन्म देती है तो सास जीवन साथी देती है। माँ घर के काम सिखाती है तो सास समाज में उठना बैठना सिखाती है। माँ कोमल कली बनाती है तो सास विशाल वृक्ष बनाती है। माँ सुख में जीना सिखाती है तो सास दुख में जीना सिखाती है। माँ घर के काम सिखाती है तो सास समाज में उठना बैठना सिखाती है। न तस्वीर है तुम्हारी जो दीदार किया जाए, न तुम हो पास जो प्यार किया जाए। निकलते हैं ये आँसू जब मुलाकात नहीं होती, तड़पता ये दिल जब तुमसे बात नहीं होती। ये कौन सा दर्द तुमने दिया है ये सनम।
भगवान क्या बराबर हिसाब इंसान का किया है। ना आते वक्त कुछ लाता है, ना जाते वक्त कुछ लेके जाता है। एक चिड़िया ने मधुमक्खी से कहती है, तुम इतना मेहनत से शहद बनाती हो और लोग तुम्हारे शहद को चुरा ले जाते हैं, तुम्हें क्या बुरा नहीं लगता? तब मधुमक्खी बहुत ही प्यार से बोलती है, लोग मेरे शहद को चुरा सकते हैं, पर शहद बनाने वाला कला मेरे से कभी नहीं चुरा सकते, वो मेरे ही अंदर ही रहेगा। शब्द का भी एक अपना स्वाद होता है। बोलने से पहले चख लिया करो, जब खुद को अच्छा लगे तब किसी और को बोला करो। हवा समय समय पे बदलता रहता है, कभी इधर बहता है तो कभी उधर बहता है। ऐसे इंसान की ज़िंदगी है, समय समय पर अपना बदलता रहता है। किसी के जीवन में दुख है तो किसी के जीवन में सुख है। माँ और सास में क्या अंतर है? माँ जन्म देती है तो सास जीवन साथी देती है। माँ घर के काम सिखाती है तो सास समाज में उठना बैठना सिखाती है। माँ कोमल कली बनाती है तो सास विशाल वृक्ष बनाती है। माँ सुख में जीना सिखाती है तो सास दुख में जीना सिखाती है। माँ घर के काम सिखाती है तो सास समाज में उठना बैठना सिखाती है। जब आ जाए मेरे जान के नाक पे गुस्सा, माँ कसम लगता है बवाली। तेरे चेहरे पे एक नूर होगा, मेरे प्यार का निशान होगा, मेरे नाम का तेरे चेहरे पे श्रृंगार होगा। न तस्वीर है तुम्हारी जो दीदार किया जाए, न तुम हो पास जो प्यार किया जाए। निकलते हैं ये आँसू जब मुलाकात नहीं होती, तड़पता ये दिल जब तुमसे बात नहीं होती। ये कौन सा दर्द तुमने दिया है ये सनम। जब आ जाए मेरे जान के नाक पे गुस्सा, माँ कसम लगता है बवाली। न तस्वीर है तुम्हारी जो दीदार किया जाए, न तुम हो पास जो प्यार किया जाए। निकलते हैं ये आँसू जब मुलाकात नहीं होती, तड़पता ये दिल जब तुमसे बात नहीं होती। ये कौन सा दर्द तुमने दिया है ये सनम। तेरे चेहरे पे एक नूर होगा, मेरे प्यार का निशान होगा, मेरे नाम का तेरे चेहरे पे श्रृंगार होगा।
एक चिड़िया ने मधुमक्खी से कहती है, तुम इतना मेहनत से शहद बनाती हो और लोग तुम्हारे शहद को चुरा ले जाते हैं, तुम्हें क्या बुरा नहीं लगता? तब मधुमक्खी बहुत ही प्यार से बोलती है, लोग मेरे शहद को चुरा सकते हैं, पर शहद बनाने वाला कला मेरे से कभी नहीं चुरा सकते, वो मेरे ही अंदर ही रहेगा। भगवान क्या बराबर हिसाब इंसान का किया है, ना आते वक्त कुछ लाता है, ना जाते वक्त कुछ लेके जाता है। ज़िंदगी एक पानी के तरह है, उसमें गंदगी मिलाओगे तो वो नाला बन जाएगा और उसमें महक मिला दो तो गंगा जल बन जाएगा। ज़िंदगी कोई भी चीज़ मुफ़्त में नहीं सिखाती है, जब भी सिखाती है तो बहुत बड़ी कीमती चीज़ लेने के बाद सिखाती है। रिश्ता एक पंछी के तरह है, अगर उसे बंद करके रखोगे तो वो मर जाएगा और अगर उसे छोड़ दो, ढीला करो तो वो उड़ जाएगा और अगर प्यार दिखाओ तो वो साथ रहेगा। हारने में तब मज़ा आता है जब लोग हारने का इंतज़ार करें। माटी का दिया पूरी रात लड़ता है, दुख तो भगवान का दिया है, फिर तू किस बात से डरता है। लोग चुराने लगे हैं मेरी शायरियाँ, कभी मेरा दर्द चुरा कर तो देखें। मेरी माँ ने मुझे एक बात सिखाई है, हारना नहीं, हारने वाले को हराना। मत खोलो मेरी ज़िंदगी की किताबें, अब मैं वो नहीं रह गई, अब मैं बदल चुकी हूँ। उसने कहा, तुम्हारी आँखें बहुत प्यारी लगती हैं। मैंने मुस्कुरा कर कहा, बारिश जब तेज़ होती है तो मौसम भी प्यारा लगने लगता है। माँ और सास में क्या अंतर है? माँ जन्म देती है तो सास जीवन साथी देती है। माँ घर के काम सिखाती है तो सास समाज में उठना बैठना सिखाती है। माँ कोमल कली बनाती है तो सास विशाल वृक्ष बनाती है। माँ सुख में जीना सिखाती है तो सास दुख में जीना सिखाती है। माँ घर के काम सिखाती है तो सास समाज में उठना बैठना सिखाती है। न तस्वीर है तुम्हारी जो दीदार किया जाए, न तुम हो पास जो प्यार किया जाए। निकलते हैं ये आँसू जब मुलाकात नहीं होती, तड़पता ये दिल जब तुमसे बात नहीं होती। ये कौन सा दर्द तुमने दिया है ये सनम।